तो WhatsApp के तरफ से एक new policy आ चुके है, यहाँ पर WhatsApp बोल लाया कि सभी को एक उसकी जो की new policy accept करने के लिए क्योंकि यदि जो भी person यहाँ पर जो भी user, WhatsApp user यहाँ पर उसको accept नहीं करेगा तो उसकी account देरे-देरे यहाँ पर उसके जिदने भी यहाँ पर function है, देरे-दे close कर दी स्टार्ट करते हैं, तो WhatsApp की new policy के हिसाफ से आप उसके policy को accept नहीं करेंगे, तो simply उसके जितने भी features से धीरे-देरे लूज करना स्टार्ट करतेंगे, जैसे कि यहाँ पर वीडियो call या फिर voice call को सबसे पहले आप बंद कर दिया जागा, और उसके बाद यहाँ पर क्या होगा कि आपके जो भी text message होते हैं, उसके menu में आप नहीं जा सकते हैं, उपर से जो भी message आएगा notification में आप देख सकते हैं, और वहीं से reply कर सकते हैं, और उसके एक big बात आपके वह भी यहाँ पर disable कर दिया जाएगा, और इस policy को यदि आप यहाँ पर accept कर लेते हैं, तो कभी भी reject नहीं कर सकते हैं, यहाँ पर यह बात आप यहाँ पर ध्यान में रखिए, और यदि आप इसको accept करने के बाद क्या होगा, कि जितने भी आपर आपके data हैं, देरे देरे लीक होना start हो जाएंगे, और आपका Facebook के तरह यह data share होते रहेंगे, और simply जब कभी भी आप WhatsApp business को use होगे, तो उसमें आपका यहाँ पर location, payment, payment history, कितना आपने आपर transaction किया, सभी चीज़ यहाँ पर history वहाँ पर record रहागी, और आपका data यहाँ पर Facebook के पास चला जाएगा, और वहाँ जैसा चाहिए, वैसा use कर सकता है, तो यह यह policy है, आप इसको accept करना चाहेंगे, या नहीं कर मैं चाहेंगे, simply comment box में बता सकते हैं, मैं तो अभी यहाँ पर WhatsApp के, इस policy को accept नहीं किया हूँ, और हमारे जो की phone है, इसमें pop-up message आना start हो चुका है, और यहाँ पर हो सकता है, कि WhatsApp disabled हो जाए, सभी features disabled हो जाए, तो हम लोग यहाँ पर messaging यहाँ यूज करना start कर देंगे, WhatsApp यह आप अपने data को share काना चाते हैं, accept काना चाते हैं, तो वो आपने डिपेंट करता है, और आप नीचे comment box में अपनी राय बता सकते हैं, तो फिलाल के लिए इस वीडियो में इतना है, देखने के लिए बहुत बहुत धन्यबाद मिलते हैं इस वीडियो में, जाहिन बंदे मात आप